हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है शाश्वत चुकला और आप देख रहे हैं ओम ट्रिक्स योटूब चैनल दोस्तों अगर आप क्लास 10 टी क्लास 12 चाहे वो यूपी बोल्ड हो बिहार बोल्ड हो इन सभी की तयारी करने के लिए हमारे चैनल ओम ट्रिक्स पर आये हो तो नीचे दी लाल वाले बटन से आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन जरूर दबा लेना और अगर आप कुछ एक्स्टर तयारी करना चाहते हैं उपनी बोल्ड परिक्षा के लिए तो और ज्यादा कोर्स आपको हमारे अनकेडमी पे दिये गए हैं अनकेडमी का लि हेलो फ्रेंट्स मिना नम है शाश्वत और आप देख रहे हैं ओम ट्रिक्स यूटूब चैनल दोस्तों के मेस्टी का क्लास 12 के लिए एक और नया चैप्टर ले करके आचुका हूं चैप्टर का नाम है तत्वो के निशकरशन के सिध्धान तेवं प्रक्रम पिछले वीडि अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप लेलिस में जा करके देख सकते हैं दोस्तों नए महमानों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा इस वीडियो में जितने नए महमान आई इस वीडियो पर प्लीज नीची देगे लाल वाले बटन से चैनल को सब्सक्राइब जरू सिल्वर है क्या वो मैकेर काइट है क्या वो पिग आईरन है तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो फोर्थ वाले नंबर रहेगा जो है हमारा पिग आईरन पिग आईरन जो होता है वो एक अयस्क नहीं कहलाता है फिलहाल इन चारों में से किवल एक अयस्क नहीं कहलाता है जिसक Bucside का सूत्र क्या होता है Het Bucside का सूत्र होता है Al2O3.2H2O यह .ka बतलब बतलब होता है इनτο लगा हुआ होता है फिल्हाल इनτο नहीं लगा जाता है डॉट यहां पर रग दिया जाता है ठिक है दोनों के बीच में होता इनτο ही है पर यहाँ पर डॉट लग दिया जाता है केमेस्टी में डॉट का मतलब इंटू होता अगर अगर मैथ में डॉट लगाते हैं तो वहाँ पर भी डॉट का मतलब इंटू ही मना जाता है 2018 में आया हुआ था 2018 यानि की इसी साल परिक्षा में आया हुआ था Next question है कौपर के भरजित अयसक से होते हैं तो कौपर के भरजित अयसक से होते हैं CO2O एवं इसे CO2S दोनों कह सकते हैं कौन सा वाला option सही डहेगा हमारा option सही डहेगा थाड, third वाली option पर टिक लगा देंग Anders 2018 में आा था, 2018 आ नहीं की इसी bold पर इक्सामे Next question मुक्त अवस्था में पाई जाने वाली धातू है वो सोडियम दोस्तों मुक्त अवस्था में पाई जाने वाली धातू का नाम है सोडियम जिसे सोना भी कह सकते हैं तो यहां पर फिलाल फुर्थ वाला उप्शन सोडियम है और थर्ड कॉपर है सेकंड चांदी है और सोना है तो मुक्त वस्था में पाई जाने वाली धातु का नाम सोना ठीक है कौन सा वाला अप्शन सही रहेगा फर्स्ट वाला सोना सही रहेगा 2018 में ये भी आला आया था कुश्चन आपका 2018 यानि कि इसी साल बोल परिक्षाम में नेक्स्ट लोह आयसको का सांद्रड किया जाता है लोह आयसको का सांद्रड जो है दोस्तों चुम्ब किये पर्थक करण विधी द्वारा किया जाता है किसके द्वारा चुम्ब किये पर्थक करण विधी द्वारा तो वो है दोस्तों SiO2 SiO2 जो है इन चारों में से छारी गालक नहीं है तो थर्ड वाला option बिटिक लगा देंगे SiO2 छारी गालक नहीं है 2014 और 15 में आया हुआ था Next है वात्या भट्टी में Iron Oxide Upgrade होता है वात्या भट्टी में Iron Oxide Upgrade होता है वो SiO द्वारा होता है SiO द्वारा किसे SiO ठीक है तो थर्ड वाला option करेक्ट रहेगा याला जो प्रसन आपका 2018 में आया हुआ था Next Question की तरफ चलते है Next and Last Question है हमारा ये Alumina Alumina से Aluminium का निशकरशन निमन में से किस गालित मेश्रण के विद्व तब घटन द्वारा किया जाता है तो उसको बोलते हैं दोस्तों हम आपको लिख के बताते हैं Al2O3 Plus Na3 AIF AIF6 Plus CAF2 ये बोलते हैं ये आपको नीचे option में भी दिया गया होगा ठीक है कौनसा वाल option थर्ड वाला देख लीजे थर्ड वाला देख लीजे यहां पर थर्ड वाला करेक्ट रहने वाला है 2018 में पूछा गया था तो इसमें थर्ड वाला option सही रहेगा दोस्तों तो इस वीडियो के लिए इतना ही सेब्टर के मैंने complete कर दी है बहुवी कल्पी प्रेसन आप इसका PDF डाउनलोड कर सकते हैं PDF आपको इसका description में दिया गया है दोस्तों तो तुरंत जाहिए और इसका PDF डाउनलोड कर लीजे दोस्तों तो इसके नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे वीडियो को जाते हैं तो लाइक कर दीजेगा तो कॉमेंट कर दीजेगा और नए आए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा तो अब तक के लिए दोस्तों टेक केर बाबाए